हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि कौन सा Cough syrup सूखी खांसी के अंदर यूज किया जाता है और कौन सा Cough syrup बलगम वाली खांसी के अंदर यूज किया जाता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, जो Cough Syrups होते हैं ना, वो दो टाइप के होते हैं। या तो Dry cough Syrups होंगे। Dry cough syrup का मतलब है जो कि सूखी खांसी के अंदर यूज किए जाते हैं, ठीक है। सूखी खांसी के अंदर बलगम नहीं बनता है, इसलिए Dry cough syrup को Non productive cough Syrups भी बोल देते हैं, ठीक है। दूसरा जो Cough syrup है वो है Wet cough Syrups, यानी कि वो Cough Syrups जो कि बलगम वाली खांसी के अंदर यूज किए जाते हैं, ठीक है। इनको Productive cough Syrups भी बोलते हैं। तो दो टाइप के Cough syrup होते हैं। एक Cough syrup वो होते हैं जो सूखी खांसी में यूज किए जाएंगे, जिनको हम Dry cough syrup बोलेंगे, और एक Cough syrup वो होते हैं जो बलगम वाली खांसी के अंदर यूज किए जाते हैं, उनको Wet cough syrup बोलते हैं। तो इस वीडियो में आप ये जानोगे कि आपको पहचानना कैसे है कि सूखी खांसी में कौन सा Cough syrup आपको लेना है और बलगम वाली खांसी में आपको कौन सा Cough syrup लेना है, ठीक है। कई बार क्या होता है, किसी को सूखी खांसी होती है, ठीक है, और वो क्या करता है, बलगम वाली खांसी का Cough syrup स्टोर से ले आता है और वो उसको लेता है और आराम नहीं होता है, ठीक है, उल्टा कर देता है। जो सूखी खांसी के लिए Cough syrup है वो बलगम वाली खांसी के अंदर ले लेता है, या फिर किसी को बलगम वाली खांसी है और वो सूखी खांसी वाला Cough syrup स्टोर पे जाके ले आता है या स्टोर वाला दे देता है, अगर नॉलेज नहीं होती है तो वो आराम नहीं करता है। तो आपको पहचानना है, इतनी नॉलेज आपको होनी चाहिए कि आप, अ, Cough syrup का साल्ट नेम देखकर पहचान सको कि ये कब यूज किया जाता है। तो यही वीडियो में, इसी वीडियो में मैं यही बताने वाला हूँ। तो चलिए देखते हैं आपको कैसे पहचानना। देखिए, अगर किसी व्यक्ति को केवल Dry cough है, यानी कि उसको केवल सूखी खांसी है और कुछ भी नहीं है उसको, तो वहाँ पे Dextromethorphan ये दिया जाता है, ठीक है। तो डी फॉर Dextromethorphan और डी फॉर ड्राई, तो इस तरीके से आपको याद रख लेना है, ये होगा Dextromethorphan, ठीक है। तो वहाँ पे Dextromethorphan यूज़ किया जाता है अगर किसी को सूखी खांसी है, ओनली सूखी खांसी है और कुछ भी नहीं है उसको, ठीक है। जैसे इस पैकिंग के ऊपर भी आपको दिख रहा होगा, ठीक है, ये रहा Dextromethorphan साल्ट नेम है, और देखिए यहाँ पे यूज़ भी लिख दिया, ये केवल Dry cough में यूज़ किया जाता है, ठीक है। ये जो Dry cough यहाँ पे लिखा है ये नहीं लिखा मिलता है, अ, मोस्टली, तो इसलिए आपको साल्ट नेम देखना है। साल्ट नेम यहाँ Dextromethorphan, तो ये यूज़ किया जाएगा केवल Dry cough के अंदर, ओके। तो एक तो हो गया हमारा Dextromethorphan जो सूखी खांसी के अंदर यूज किया जाता है। नेक्स्ट हमारा जो साल्ट है वो है अगर किसी को सूखी खांसी है और साथ में रनिंग नोज भी है, यानी कि किसी को सूखी खांसी और साथ में उसकी नाक भी बह रही है, तो तब क्या यूज़ करना है? तब ऐसा Cough syrup यूज़ करना है जिसके अंदर Dextromethorphan हो और Chlorpheniramine हो, या फिर Chlorpheniramine की जगह Diphenhydramine हो, ठीक है। तो Dextromethorphan के साथ या तो Chlorpheniramine हो या फिर Diphenhydramine हो, दोनों में से एक होना चाहिए, ठीक है। तो वो Cough syrup Dry cough को ठीक करेगा और रनिंग नोज को भी ठीक कर देगा, ठीक है। तो जो Dextromethorphan साल्ट है वो तो सूखी खांसी को ठीक कर देगा, और जो Chlorpheniramine या फिर Diphenhydramine दोनों में से एक साल्ट जो भी होगा वो रनिंग नोज को ठीक कर देगा। तो जब भी किसी व्यक्ति को सूखी खांसी है और उसकी नाक भी बह रही है तो ये साल्ट उसमें होना ज़रूरी है, ठीक है। तो ये जो साल्ट है इन दोनों साल्ट का कॉम्बिनेशन होना चाहिए Dextromethorphan के साथ, या तो ये हो या फिर ये हो, ठीक है। अगर ये होगा तो उसकी सूखी खांसी और जो रनिंग नोज है वो ठीक हो जाएगी। देखिए इस पैकिंग पर देखिए, ये जो Cough syrup आपको दिख रहा है यहाँ पे ब्रांड नेम लिखा है ब्रोवियस डी एक्स। यहाँ पे डी एक्स का मतलब है Dextromethorphan, ठीक है। कभी कभी आपको Cough syrup पर डी मिलेगा या कभी कभी आपको डी एक्स मिलेगा। तो डी या डी एक्स से मतलब होता है Dextromethorphan, ठीक है। तो इसके अंदर Dextromethorphan तो है ही जो सूखी खांसी को ठीक करेगा, और साथ में Chlorpheniramine मैलेट भी है। तो ये रहा Chlorpheniramine, तो Chlorpheniramine रनिंग नोज को ठीक कर देगा, ठीक है। तो ये Cough syrup आपको तब लेना है जब Dry cough और रनिंग नोज हो, ठीक है। आगे देखिए, आगे अगर किसी को सूखी खांसी है, साथ में रनिंग नोज भी है और साथ में कंजेशन भी है। कंजेशन का मतलब है कि जो नाक है वो बंद है उसकी, ठीक है, खुल नहीं रही है नाक, तब कौन सा Cough syrup यूज करना है? तब ऐसा Cough syrup यूज करना है जिसके अंदर Dextromethorphan हो, Chlorpheniramine हो और फिनाइलेफ्रिन हो, ठीक है। ये जो तीनों साल्ट होने चाहिए अगर किसी को Dry cough, रनिंग नोज और कंजेशन है तो। तो Dextromethorphan तो Dry cough को ठीक कर देगा, Chlorpheniramine रनिंग नोज को ठीक कर देगा, और जो फिनाइलेफ्रिन है वो काम करेगा कंजेशन पे, वो कंजेशन को ठीक कर देगा, ठीक है। जो नाक बंद थी उसको खोल देगा, और Chlorpheniramine जो रनिंग नोज थी उसको ठीक कर देगा। Dextromethorphan Dry cough के लिए ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, ठीक है। तो ये तीनों साल्ट का जो कॉम्बिनेशन है ये होना चाहिए, तब जाके क्या होगा, Dry cough, रनिंग नोज और कंजेशन बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको Cough syrup Dry cough के लिए चुनना है, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए कि क्या है आपको, है ना। तो आपको सिम्टम्स देखने हैं कि केवल सूखी खांसी है या फिर नाक बह भी रही है, तो क्या है, उसके हिसाब से वो जो Cough syrup है ऐसा दिया जाता है। ओके, तो ये हो गई हमारे Dry Cough Syrups की बात। ओके, अब जो ये साल्ट है ना, ये सारे के सारे साल्ट जो मैंने यहाँ पे नीचे लिखे हैं, देखिए Codeine लिखा है, Noscapine, Dextromethorphan, Chlorpheniramine, Diphenhydramine, ये सारे के सारे साल्ट होते हैं सूखी खांसी में यूज किए जाते हैं। ठीक है, किसी को केवल सूखी खांसी है तो केवल Dextromethorphan वाला Cough syrup दे दो। ठीक है, मोस्टली क्या होता है, सूखी खांसी के साथ साथ थोड़ी थोड़ी जुकाम भी होने लगता है, थोड़ी नाक बहने लगती है, तो तब Dextromethorphan और ये वाला साल्ट मिला के दे दिया जाता है। ठीक है, कंजेशन हो तो ये तीनों साल्ट मिला के दे दिए जाते हैं। ओके, तो ये जितने भी साल्ट हैं ये सूखी खांसी के लिए हैं, तो ये साल्ट आपको याद करने पड़ेंगे। ओके, कि ये सारे साल्ट सूखी खांसी के अंदर यूज किए जाते हैं। ओके, अब मैं आपको दो मेन बात बताता हूँ। देखिए, जो एक Codeine होता था ना, ये पहले Cough syrup के अंदर यूज़ किया जाता था। ओके, जो एक Codeine होता था, ये क्या था, इसका मिसयूज़ होने लगा था, कुछ नशा वगैरह करने में जो बच्चे हैं वो इसका यूज़ करने लगे थे, इसलिए गवर्नमेंट ने इसको बैन कर दिया है। अब किसी भी Cough syrup के अंदर आपको Codeine नहीं मिलेगा, उसकी जगह आप Noscapine यूज़ किया जाता है। ठीक है, Dry Cough को, सूखी खांसी को ठीक करने के लिए, ये भी आपको क्लियर होना चाहिए। ओके, और ये जितने भी साल्ट होते हैं यहाँ पे लिखे हुए हैं, ये कफ सेंटर सप्रेसेंट होते हैं, यानी कि जो कफ सेंटर होता है उसको सप्रेस कर देते हैं। कफ सेंटर हमारा ब्रेन के ब्रेन में होता है, तो ये सारे साल्ट ब्रेन के ऊपर काम करते हैं। तो ये Dry Cough के लिए जो भी Cough syrup यूज़ किया जाता है वो ब्रेन के ऊपर काम करता है, और इसका एक साइड इफ़ेक्ट होता है कि इनको लेने के बाद, Dry Cough Syrups को लेने के बाद नींद आती है। ठीक है, तो इसको थोड़ा सा ओवरकम करने के लिए क्या है, कई Cough Syrups के अंदर कैफीन ऐड कर दिया जाता है। ठीक है, जिसकी वजह से जो माइंड है वो थोड़ा सा स्टिमुलेट रहता है। ओके, तो कभी-कभी आप नोटिस करना, जो Dry Cough Syrups होते हैं ना, उनमें कैफीन ऐड कर दिया जाएगा। साल्ट नेम देखना, आपको कैफीन भी मिलेगा वहाँ पे, क्योंकि इनका जो साइड इफ़ेक्ट है वो है नींद आना, इसलिए इसको थोड़ा सा ओवरकम करने के लिए कैफीन ऐड कर दिया जाता है, जिसकी वजह से थोड़ा सा जो ब्रेन है वो स्टिमुलेट रहता है। ठीक है, तो ये हमारे जितने भी साल्ट मैंने आपको बताए ये Dry Cough के लिए थे। अब हम बात करते हैं Wet Cough की। अगर किसी को बलगम की खांसी है तो कौन सा Cough syrup बेस्ट रहेगा वो देखते हैं। देखिए, जो भी ये मैंने आपको बताया है ये तीनों का कॉम्बिनेशन है। इसका एग्जाम्पल देखिएगा आप, एस्कोरिल डी प्लस, यहाँ पे डी का मतलब है Dextromethorphan. यहाँ पे देखिए तीनों साल्ट लिखे हुए हैं, Dextromethorphan, फिनाइलेफ्रिन, Chlorpheniramine. इसमें भी देखिए बड़े ध्यान से, डेक्स्ट्रो, Chlorpheniramine और फिनाइलेफ्रिन। ठीक है, तो ये लिखा हुआ है। आगे हम बात करते हैं Wet Cough की। अगर किसी को Productive Cough यानी कि Wet Cough है, बलगम वाली खांसी है, तब क्या करना चाहिए। बलगम वाली खांसी के अंदर जो ये साल्ट है ना, ये सारे साल्ट यूज किए जाते हैं। ठीक है, Cough syrup के ऊपर या तो Sodium Potassium citrate मिलेगा, Guaiphenesin जो साल्ट है वो भी Wet Cough में यूज़ होगा, Ammonium chloride, Bromhexine, Ambroxol, ये सारे के सारे साल्ट हैं, ये बलगम वाली खांसी के अंदर यूज किए जाते हैं। ठीक है, जो ये साल्ट हैं ये क्या करते हैं, ये जो बलगम होता है ना उसको पतला करते हैं और उसको तोड़ते हैं, बलगम को पतला करते हैं, तोड़ते हैं ताकि वो ईजिली बाहर निकल जाए। ठीक है, तो ईजिली एक्सपेल आउट हो जाए। तो जितने भी ये साल्ट होते हैं ना ये Wet Cough के अंदर यूज किए जाते हैं। ओके, अब किसी को मान लिया Wet Cough तो है, बलगम वाली खांसी है, लेकिन जो बलगम है वो जमा भी हुआ है, छाती के अंदर बलगम जमा भी हुआ है, तो तब क्या करना है, इन साल्ट जो ये साल्ट होते हैं इनके साथ ना Bronchodilator ऐड कर दिए जाते हैं। Bronchodilator क्या करते हैं, जो सांस की नली है उसको खोल देते हैं और अच्छे से जो कफ है जो जमा हुआ है वो बाहर निकल आता है। ठीक है, और Bronchodilator कौन कौन से होते हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये होते हैं Bronchodilator, ठीक है, जो सांस की नली को अच्छे से साफ कर देते हैं, खोल देते हैं। Salbutamol, Levosalbutamol और Terbutalin. ओके, तो ये तीन Bronchodilator होते हैं जो कि इनके साथ यूज किए जाते हैं। ओके, तो कभी-कभी आपको देखने को मिलेगा Guaiphenesin Cough syrup के ऊपर Guaiphenesin है, Ambroxol भी है, और उनके साथ साथ क्या है, इनके साथ साथ क्या है, ये भी है Levosalbutamol या Salbutamol Terbutalin. ठीक है, मोस्टली जो कॉम्बिनेशन होता है वो Levosalbutamol, Terbutalin और इनके साथ में जो ऐड किया जाता है वो ऐड किया जाता है Guaiphenesin और Ambroxol. मोस्टली कॉम्बिनेशन ये मिलता है। ओके, तो ये हमारा Wet Cough के अंदर यूज किया जाता है। तो डायरेक्टली आपको ये साल्ट नेम है ये याद रखने हैं कि जो बलगम वाली खांसी है उनके अंदर ये यूज किया जाता है। ओके, अब मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बताता हूँ। जो ये Bronchodilator होते हैं ना, Salbutamol, Levosalbutamol और Terbutalin, कभी-कभी क्या होता है कि इनको लेने के बाद ना क्या होता है, शरीर के अंदर कंपन होना स्टार्ट हो जाता है, जो हमारी हार्ट रेट है, दिल की जो धड़कन है वो बढ़ जाती है। ठीक है, बहुत सारे केस के अंदर ऐसा देखा गया है। तो उस टाइम पे क्या करना है, उस टाइम पे घबराना नहीं है। उस टाइम पे अगर किसी भी पेशेंट को ये दिए गए हैं Cough syrup और उसको दिल की धड़कन बढ़ गई है और पूरे जो शरीर है वो कांप रहा है, तो उसको थोड़ा सा फ़ैन ऑन करके उसको रेस्ट करवाना है, तो वो ठीक हो जाएगा। तो ये जो कंपन होती है और जो दिल की धड़कन बढ़ जाती है वो Bronchodilator की वजह से होती है। ठीक है, तो तो वहाँ पे आपको नोटिस करना पड़ेगा कि जो Cough syrup है उसके अंदर Salbutamol, Levosalbutamol, Terbutalin, इन तीनों में से कोई साल्ट तो नहीं है। अगर इन तीनों में से कोई साल्ट है तो आपको ज़्यादा जो क्वांटिटी है Cough syrup की वो कभी भी नहीं लेनी चाहिए। ऑलवेज डॉक्टर से पूछ कर ही लेनी चाहिए, ठीक है। डॉक्टर जितनी बताए उतनी क्वांटिटी लेनी चाहिए। अगर आप अपने हिसाब से लोगे तो आपकी जो हार्ट रेट है वो इंक्रीज़ होंगी, क्योंकि ये जो डायरेक्ट जो ब्रोंकियो डायलेटर है ये हार्ट पे काम करते हैं, जिसकी वजह से दिल की धड़कन भी बढ़ जाती है और ट्रेमर भी होना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है, जो कब कपकपाहट भी होनी स्टार्ट हो जाती है, ओके। तो ऐसा होता है, ये इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं। जो ब्रोंकियो डायलेटर है तो इसके साइड इफ़ेक्ट है palpitation, restlessness, nervousness, throat irritation, muscle tremor, ठीक है। तो आपको क्या करना है, जैसे अगर मान लो आपने दस एम एल लिया है Cough syrup जिसके अंदर ये ब्रोंकियो डायलेटर हैं, और आपको आपको लेने के बाद ऐसा लगा कि दिल की धड़कन बढ़ गई है, पसीना आ रहा है, या फिर जो शरीर है वो काँप रहा है, तो इसकी क्वांटिटी कम कर देनी है। अगर टेन टेन एम एल ले रहे हो तो फाइव एम एल क्वांटिटी कर देनी है। तो इसके ये साइड इफ़ेक्ट होते हैं जो मोस्टली देखने को मिले हैं, ठीक है। इसलिए घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्वांटिटी कम कर देनी है और ये ऑलवेज डॉक्टर को पूछ कर ही लेनी है, ठीक है। तो ये हमारे थे वेट Cough Syrups के अंदर जो साल्ट है वो यूज़ किए जाते हैं। ब्रोंकियो डायलेटर है, सांस की नली को अच्छे से खोल देंगे, और जो ये Sodium Potassium Guaifenesin Bromhexine Ambroxol ये है, ये जो बलगम होता है उसको पतला करके तोड़ के बाहर निकाल देंगे अच्छे से। तो ये हमारा Wet Cough यानी कि बलगम वाली खांसी के अंदर यूज किए जाते हैं। तो ये था आज का हमारा जो टॉपिक था वो Cough Syrups के ऊपर था। तो यहाँ पे मैंने आपको बता दिया Dry Cough में कौन से Cough syrup यूज किए जाएंगे और Wet Cough में बलगम वाली खांसी में कौन से Cough syrup यूज किए जाएंगे। अब मैं आपको कुछ एग्जाम्पल बताता हूँ, कुछ ब्रांड नेम बताता हूँ, ठीक है, और उनमें मैं आपको बताता हूँ कि कौन सा साल्ट मिक्स होता है, किस किस का कॉम्बिनेशन होता है, ठीक है। तो देखिए, ASTHALIN EXPECTORANT के नाम से Cough syrup है, इसके अंदर Salbutamol और Guaiphenesin होता है। एस्कोरिल सी जो ये ब्रांड नेम है, ये ऊपर जो लिखे हुए ना ये ब्रांड नेम है, एस्कोरिल सी, इस Cough syrup के अंदर Codeine और Chlorpheniramine है। हालांकि क्या है, Codeine बैन कर दिया गया है, ठीक है, तो ये बैन कर रखा है, ये केवल एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है। एक्जेलिन, इसके अंदर Ambroxol, Guaifenesin, Salbutamol, मेंथोल, ये इन सब का कॉम्बिनेशन होता है। एक और बात मैं आपको बता देता हूँ, अगर पता ही नहीं है पेशेंट को सूखी खांसी है या फिर उसको बलगम वाली खांसी है, तो जो सूखी खांसी में यूज़ होते थे साल्ट और जो बलगम की खांसी में यूज़ होते थे, तो दोनों का जो कॉम्बिनेशन है वो भी आपको कई Cough Syrups के अंदर मिलेगा, ठीक है। तो वहाँ पे दोनों का कॉम्बिनेशन है वो यूज़ कर दिया जाता है, ओके। तो जैसे ब्रोंकोसोल्विन में Guaiphenesin, Terbutalin और Bromhexine है, ठीक है। कैडिसोफ में इनके अंदर क्या है, Dextromethorphan है, Chlorpheniramine है, Guaiphenesin है और Ammonium chloride होता है, ठीक है। जैसे कि देखिए यहाँ पे यूज किया गया है Dextromethorphan और Chlorpheniramine, ये जो दोनों साल्ट हैं ये सूखी खांसी के हैं, लेकिन जो Ammonium chloride और Guaiphenesin है, ये जो दोनों साल्ट हैं ये बलगम वाली खांसी के लिए है। अगर पेशेंट का, का पता ही नहीं है कि उसको सूखी खांसी है, बलगम वाली खांसी है, कैसी है, तो इन इन दोनों का कॉम्बिनेशन करके दे दिया जाता है। ठीक है, तो ऐसे कुछ मैंने आपको एग्जाम्पल बताए हैं, बहुत सारे एग्जाम्पल मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल दूंगा, तो डिस्क्रिप्शन भी आप चेक कर लेना। वैसे जैसे ये एग्जाम्पल है एज लाइक that, ऐसे ही एग्जाम्पल बहुत सारे आपको मिल जाएंगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।